हेलो फ्रेंड्स, वेल्गम टो मेकैनिकल टेक हिंदी आज किस वीडियो में हम बजाज पलसर 125 नियोन का टेकनिकल रिव्यू करेंगे तो फ्रेंड्स अगर आप इस बाइक को लेने की सोच रहे हो तो इस वीडियो को एंटर जरू देखे फ्रेंड्स, इस बाइक में आपको 124.4 CC का 4-stroke 2-valve twin spark DTSI engine मिल जाएगा डिसका maximum power पचासी सो आर्पीम पे 12 PS और maximum torque पैसाट सो आर्पीम पे 11 Nm है इस बाइक में आपको kick और self start दोनों ही मिल जाएगा जो कि अच्छी बात है fuel supply की बात करें तो यहाँ पे fuel injection मिलता है इसके अलावा इसका transmission है वो manual है और यहाँ पे gearbox में आपको 5 gear मिल जाएंगे इस बाइक में आपको ABS की सुविधा नहीं दी गई है speedometer digital है, tachometer analog है, odometer, trip meter और fuel gauge यहाँ पे दिया गया है इस बाइक में halogen headlight का यूज किया गया है और जो tail light है वो LED tail light यहाँ पे यूज किया गया है friends tires and brakes की बात करें तो इस बाइक पर आपको front में 80 by 100 सतरा का front tire मिल जाता है और rear में 100 by 90 सतरा का rear tire मिल जाता है जो tire का type है वो tubeless है wheel का size front का 17 inch और rear का पीछे का 17 inch दोनों का 17 inch है यहाँ पर आपको alloy type wheel मिल जाएगा front brake disc है और rear brake जो है पीछे का वो drum brake यहाँ पे दिया गया है friends इस bike का length 2055 mm है width 755 mm है height 1060 mm है और जो fuel की capacity यहाँ पे दी गई है fuel tank में वो 11.5 liter का दिया गया है ground clearance 165 mm दिया गया है और जो curb weight है इसका वो है 140 kg friends देखने में neon color में यह जो बाइक है बजल सर 125 यह बहुत ही खुबसरत लगता है बहुत ही आकरसक लगता है और यह इस variant में एक तरह से खुबसरत bike की गिंती में भी आता है और sporty look के साथ आता है सारा कुछ यहाँ पर आपको बनिया दिया गया है अगर प्राइस की बात करें तो इस bike का प्राइस सततर हजार on-road प्राइस इसका आपको देखने को मिलेगा फ्रेंड्स आगे पीछे हर तरफ से और जो डिजाइन है और खास एक इसका जो कलर नियोन कलर दिया गया है वो बहुत ही पढ़िया लगता है बहुत ही और फिरोजी कलर के यहाँ पर पलसर और 125 लिखा हुआ है तो वो जो कि और भी आकरसक इस bike को बनाता है फ्रेंड्स वी